नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आप ही के अपने यूट्यूब चैनल पे। एक और फुल ऑफ एनर्जी वीडियो आपके सामने मैं लेके आ गया हूं, जिसमें nifty bank nifty अगले वीक का आउटलुक आपके साथ मैं शेयर करूंगा। क्या लगता है मुझे मार्केट में आएगा करेक्शन इन ऊपरी लेवल से या फिर यहाँ से और ऊपर का रास्ता मार्केट पकड़ेगी। मंडे के लिए क्या है व्यू, मंडे को लॉन्ग करना है, शॉर्ट करना है, कौन से लेवल्स हैं और कुछ स्टॉक्स या स्पेसिफिक सेक्टर का आइडिया आपको मैं दूंगा कि मार्केट में हो क्या सकता है। चलते हैं सीधा चार्ट्स पे, डेटा पॉइंट्स पे, एक एक करके बातों को आगे बढ़ाते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा एंड चैनल पे नए हो तो do subscribe and press the bell icon. सीधा चलते हैं चार्ट्स पे दोस्तों। मैंने आपके सामने दोस्तों अभी bank nifty का फ्यूचर्स का चार्ट खोल रखा है। शुरुआत करेंगे आज के एनालिसिस की bank nifty फ्यूचर्स से। bank nifty फ्यूचर्स खोल रखा है क्योंकि वॉल्यूम प्रोफाइल इंडिकेटर, जिसके ऊपर मैंने कल ही वीडियो बनाया आप सबके लिए, एक बहुत बेहतरीन इंडिकेटर है जो काफ़ी सारे प्रोफेशनल्स यूज़ करते हैं। मैं आपको इस वीडियो में थोड़ा और समझाऊंगा उसके बारे में। ये वॉल्यूम प्रोफाइल पे मेरा वीडियो है, नहीं देखा तो ज़रूर देखिएगा। इस वीडियो के अंत में भी उसी का आपके सामने स्क्रीन पे लिंक आएगा। सी bank nifty मैंने आपको दो चीज़ें बताई है ऑलरेडी, दो तीन दिन से मैं बता रहा हूँ। एक तो bank nifty ट्वेंटी डैमा पे सपोर्ट ले रहा है, twenty DEMA which is a very good support. कोई भी चीज़ को अप ट्रेंड में रहना है तो मिड बोलिंजर के ऊपर वो रहती है और ट्वेंटी डैमा वहीं पे होता है, ट्वेंटी डैमा से वो बाउंस करती है। यानी अगर bank nifty को अप ट्रेंड में कायम रहना है तो this is the last sort of an area. अगर इसको फेल करता है तो फिर ये रैली पे कहीं ना कहीं हमें डाउट होने लग जाएगा। ऑल्दो ये रैली बहुत अच्छी रही है, बहुत बढ़िया, हमारा सोलह हज़ार सौ का जो टारगेट था, मार्केट काफ़ी ऊपर आ रही है। लास्ट सेशन में फ्राइडे को भी मार्केट ने, nifty ने नया हाई बनाया, but only pressure is coming from banking stocks. अभी हम अलग अलग सेक्टर्स का चार्ट देखेंगे तो देखेंगे किस तरह बाकी सब सेक्टर अच्छा कर रहे हैं, पर banking is under performing. Generally rotation किया जाता है। जब ये रैली शुरू हुई थी, अगर आपको ध्यान हो, जब nifty पंद्रह हज़ार के आसपास था, पंद्रह हज़ार से पंद्रह पाँच सौ, छः सौ, सात सौ, आठ सौ तक गया, तो पिछले कुछ दिनों में बैंकिंग स्टॉक्स का ही सबसे बड़ा सहारा था। bank nifty कभी चार परसेंट ऊपर, कभी तीन परसेंट ऊपर, कभी दो परसेंट ऊपर, तब nifty आराम आराम से चल रहा था। मेटल्स कुछ नहीं कर रहे थे, IT बिल्कुल साइडवेज था, एफएमसीजी को कोई पूछता भी नहीं था। तो जब जो चीज़ रैली कर चुकी है, ऑफकोर्स वो थोड़ा रेस्ट लेगी, मगर sector rotation, I am a forward thinker. मैंने आ, कल एक वीडियो डाला, अपना वेबिनार मैंने किया था अपने मेंबर्स के साथ, ठीक है, उसमें मैंने दिखाया किस तरह जब जून का महीना, ये जो बारह तारीख हुई आज स्टार्ट हुआ था, तो हम IT stocks खरीद रहे थे, फॉरवर्ड थिंकिंग, मेटल्स खरीद रहे थे जिनमें आज प्रॉफिट आ रहा है। आज हम बैंक्स खरीद रहे हैं जिनमें हो सकता है, again I could be wrong, but जिनमें हो सकता है दस दिन बाद बड़ा प्रॉफिट दिखे। जो चीज़ चल गई है ऑलरेडी, फार्मा ऑलरेडी बहुत चल गया है, may not give you such a good return. Okay, अभी यहाँ पे हम बात कर रहे थे बैंकिंग की, तो देखिए यहाँ पे आपको खुद ही दिखाई दे जाएगा कि अगर ये एरिया जो बैंकिंग का एक देखोगे हाई वैल्यू एरिया भी है, वैल्यू एरिया यही है रेड लाइन, जहाँ पे bank nifty कंसोलिडेट कर रहा है, थोड़ा ऊपर थोड़ा नीचे, ट्वेंटी डैमा सपोर्ट भी है। अगर ये बैंकिंग स्टॉक्स इसको तोड़ देते हैं तो नेक्स्ट वैल्यू एरिया Could be as low as this area, ये जो ब्लैक कलर की लाइन है। क्यों? क्योंकि देखो यहाँ पे पहले ये रेजिस्टेंस था, इसको छुआ यहाँ से गिरा, फिर दोबारा ऊपर आया, इसको छुआ यहाँ से गिरा, फिर तीसरी बार ऊपर आया, यहाँ पे टच किया और गिरा, बट ये टूट गया है, तो this will become a support. ये बड़े वाला green candle was our breakout candle. तो अगर नीचे आता है तो this could be the next area, और बीच में कोई खास वॉल्यूम वाला एरिया है ही नहीं, यानी आफ्टर ट्वेंटी डेमा सीधा हमें यहाँ से छः सात सौ पॉइंट की गिरावट देखने को मिल सकती है। और अगर ये भी निकला तो फिर सीधा नेक्स्ट एरिया जो ये सपोर्ट है और यहाँ पे रेजिस्टेंस था, रेजिस्टेंस ब्रोकन बिकम सपोर्ट, और यहाँ पे वैल्यू एरिया भी है, हाई वॉल्यूम एक्टिविटी भी है, सो बैंकिंग का ये रास्ता हो सकता है। अच्छा, अच्छी बात यह है कि इसके बाद ऊपर का जो लेवल्स है ओपन है, ब्लू स्काई है, ऊपर कोई खास वॉल्यूम वाला एक्टिविटी नहीं है, बैंकिंग ने ऊपर कोई काम नहीं किया, और इसके ऊपर जाने का मतलब होगा कि निकल जाएगी गाड़ी। फिर ये जो हाई लगा है ये भी आएगा thirty eight thousand, then almost forty two thousand का मैंने टारगेट दे रखा है, वो भी आएगा। मगर ये सब तब होगा जब हम इस क्लस्टर को निकाल पाएंगे और हम बिल्कुल सपोर्ट में हैं उस क्लस्टर के, तो it is worth taking risk. Twenty डेमा को तोड़ देगा bank nifty, एक दो percent stop loss, okay done. But अगर यहाँ से बाउंस आया, जो कभी भी आ सकता है, this is a bull market जो आपको समझाता आ रहा हूँ, और अगर बाउंस आएगा तो it will be fast furious. गिर रही है मार्केट आराम आराम से, आराम आराम से, बाउंस एक ही दिन में ऐसा कैंडल आ सकती है, green candle. So okay, be watchful on banks, I would say be watchful on banks. I am not highly positive because chart is weak, मगर thing which is corrected and at support, we should think forward. आगे जाके ये अच्छा कर सकते हैं अगले दस दिनों में, second half of the month में। तो ये एक पॉइंट था, ये बैंकिंग के ऊपर मेरा आपसे आउटलुक था, व्यू था। अब चलते हैं nifty के चार्ट पे। Okay, let's go to the Nifty chart. See, Nifty futures ने अपना हाईएस्ट लेवल छुआ है फ्राइडे के सेशन में। ओके, fifteen thousand eight hundred and fifty का भी लेवल हमने पार कर दिया। हाईएस्ट क्लोजिंग है पंद्रह आठ सौ पे Nifty almost seven ninety nine point something spot में क्लोजिंग आई है। तो मैं जो आपको बोलता आ रहा हूँ कि अभी मार्केट चढ़ेगी चढ़ेगी, don't worry don't worry. हमने जिन्होंने बाय किया था डिप पे दो दिन पहले जब करेक्शन आया, Bajaj finance, Bajaj Finserv and some other stocks, they all you know sort of rallied. मगर एक चीज़ आपको समझ में आ रही होगी, देख के मुझे भी आ रही है, it is quite clear कि देखो जो चीज़ बहुत ज़्यादा चल गई है, market is rallied too much, बहुत भाग गई है, obviously it will take some rest, थकावट के साइन दिखाई दे रहे हैं। If you just look at the candlesticks जो बन रही है मार्केट में, so they are now not so bullish candles, okay, they are not so bullish candles. Bullish candles are like these, these, but now we have a doji, we have a correction again, okay, ऊपर जा रही है बट ऊपर प्रेशर है, यानी ये एरिया में रेजिस्टेंस है, प्रेशर है, एंड it is obvious क्योंकि यहाँ पे मार्केट काफ़ी चल गई है तो वो होना ऑब्वियस है। But on a good sunny day हम सुबह सो के उठे, मार्केट इसको तोड़ दे, अलग ही मूड में हो, is a common nature in bull market. मगर आपको कॉशियस रहना है, ऑब्वियसली हम बहुत चल गए हैं, आपको डाउन साइड पता होनी चाहिए कहाँ तक आ सकती है, कितनी आ सकती है, what is the possible level on the down side जो मार्केट में आ सकता है। तो पहले उसके ऊपर बात करते हैं, हमें अपना रिस्क मालूम होना चाहिए, यहाँ पे हम खरीद रहे हैं तो what is the possible risk for investors and for traders both. I am going to give you certain levels.
सी, ये मार्केट का पिछला ऑल टाइम हाई था, this has been breached, this has been breached and now this area should act as a support. और यहीं पे nifty का 20 डेमा है जो कि ज़बरदस्त सपोर्ट होता है और एक बार में नहीं, वहाँ पे आगे बाउंस जरूर मिलता है। So if Nifty falls in the worst case scenario, I think Nifty यहाँ तक आ सकता है, पंद्रह चार सौ समथिंग, पाँच सौ तक, ठीक है। तो यहाँ से आपका 400 पॉइंट का रिस्क है। अपर साइड पे अब 300 पॉइंट का ही टारगेट रह गया है 16,100 के लेवल के लिए, क्योंकि आई डोंट थिंक मार्केट इस रनअप में 1600 से ऊपर जा पाएगी before giving a correction to these levels 20 डेमा। तो अब आपको पोजिशनली nifty को, bank nifty को ऑब्वियसली अगर nifty करेक्ट करेगा तो सब करेक्ट करेगा, या स्टॉक्स को लॉन्ग करने में मज़ा नहीं है यहाँ पे। Banks you can try because they are at support, but other stocks and sectors which have rallied too much, हम यहाँ पे देख लेते हैं। सी ओनली IT sector, ये चार सेक्टर्स का चार्ट है, ओके, ये IT sector का चार्ट है जो बहुत बड़े कंसोलिडेशन के बाद जबरदस्त पैटर्न का ब्रेकआउट दे गया है। हम कल लाइव स्ट्रीमिंग करते हैं संडे को, जिसमें सभी स्टॉक, सेक्टर, जैकपॉट आइडियाज, बहुत सारी बातें करते हैं, लर्निंग लेते हैं, उसमें बात करेंगे ज़्यादा स्टॉक्स की। मगर मैं आपको दिखा रहा हूँ IT has broken out, pharma is trying to break out but at resistance now, auto is consolidating at resistance and metals ने एक अच्छा अपमूव दिया मगर एट रेजिस्टेंस। तो मेजर सेक्टर्स बैंक का हमने अभी ऑलरेडी चार्ट देखा, रेजिस्टेंस पे हैं या थोड़ी दिक्कत फेस कर रहे हैं, एक्सेप्ट IT. तो IT could be the one sector जो चल सकता है, और इट इज ऑब्वियस मार्केट जब करेक्ट भी करती है तो IT में अलग ही जान होती है। IT has, uh, consolidated far too much. Infosys का बायबैक है 1700 रुपीज़ के प्राइस पे। So IT stocks can rally. IT is one sector जहाँ पे दिक्कत कम है। Stocks can like Coforge, H C L, Infy, T C S, Mindtree, Tech Mahindra, all can rally. And Tata Elxsi मेरा 4000 का टारगेट है, ऑलरेडी 300 पॉइंट ऊपर आ गया, मैंने इस वीक मेंबर्स को खरीदवाया था। तो ये सब आपके पास, अ, परम्यूटेशंस एंड कॉम्बिनेशंस हैं मार्केट में। अब कुछ और डेटा पॉइंट्स आपको दिखाता हूँ। Okay, let's look at the Nifty chart. देखो यहाँ पे नीचे दो इंडिकेटर लगे हुए हैं। फर्स्ट इज दी वॉल्यूम, ये वॉल्यूम का इंडिकेटर है, और ये आरएसआई है। देखो nifty का प्राइस अगर आप देखोगे तो ऊपर जा रहा है। ओके, nifty का प्राइस ऊपर जा रहा है। nifty ने इधर से इधर एक हायर हाई भी बनाया है, बट आरएसआई में एक लोअर हाई है। This is called RSI divergence. इसका बिल्कुल भी मतलब ये नहीं होता, हाथ जोड़ के कह रहा हूँ कि क्रैश आ जाएगा, बट इसका मतलब ये होता है कि मार्केट में अपसाइड कैप्ड है, और वो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि अपसाइड कैप्ड है। With divergence information market can go up, can gap up, sustain there, can go up 100-200 points, no issue. But this also means कि now this market is good for call writing rather than put writing. अब आप ऊपर की कॉल्स राइट करोगे विथ हेजिंग ऑफ कोर्स, तो this can, uh, you know give you a good return if any dip comes, जो कि लाइकली है अगले 2 4 5 6 दिनों में कभी भी आ सकता है। You can get gains. Point number 1। Second thing is कि वॉल्यूम्स घटती जा रही, घटती जा रही, घटती जा रही है।
जैसे जैसे मार्केट ऊपर जा रही है, ये भी ऑब्वियस है, प्राइस बढ़ता रहता है, महंगा होता रहता है, तो जो लोग खरीदने वाले हैं वो कहते हैं यार अभी रुक जाओ, ट्रेडिंग एक्टिविटीज़ देयर, ऑप्शंस में, फ्यूचर्स में वॉल्यूम्स अच्छे हैं। This is cash volumes which is declining. रोज़ कई सारे नए अकाउंट खुल रहे हैं इंडिया में। इंडिया की जो चार परसेंट पॉपुलेशन है स्टॉक मार्केट में है, और रोज़ लोग, लाखों लोग मार्केट में आ रहे हैं। They are entering with money, they want to buy, मगर सबको समझ में आता है कि थोड़ा सस्ता होगा, जो इस दिन बाजार गिरेगा खरीदेंगे। सो डिप्स पे बाइंग के तो आने के चांसेस फुल हैं, मगर हर कोई डिप का वेट करता है, ठीक है। सो कोई डिप आएगा तो obviously that will be bought. ये आपको मैंने एरिया दिखाई दिया, पिछला रेजिस्टेंस का एरिया, अभी सपोर्ट का काम कर सकता है, three hundred, four hundred, five hundred type of an area. तो ये सब बातें थी ओवरऑल मार्केट की। अब बात करते हैं स्पेसिफिक मंडे की, ट्यूसडे की, कौन से लेवल्स इंपॉर्टेंट हैं। सी 15,680 short term volume profile analysis और प्राइस एक्शन एनालिसिस के हिसाब से मैंने ये लेवल निकाला है 15,680। एक दफ़ा ऑप्शन चेन भी देख लेते हैं इसको व्यू को और कंफर्म करने के लिए। सी ऑप्शन चेन में आपको दिखाई देगा 700 and 800 both are support. 800 पे फ्रेश पुट राइटिंग हुई है, 700 पे हैवी पुट राइटिंग है, 33,000 ओपन पोजीशंस है, and resistance is also at 800 and 900 onwards, यानी 800 पे फाइट है, 700 पे अब सपोर्ट है, 600 पे तो अभी हमें सोचना नहीं चाहिए, 700 पे फाइट है। तो 700 की जब तक मार्केट ऊपर है हम अच्छे हैं, और चार्ट पे 680 का लेवल आता है तो 680, 700 this area is a good support. जो ट्रेडिंग के व्यू से हैं, जिन्होंने कॉल ले रखी है, फ्यूचर ले रखा है, हेजिंग के साथ या बगैर, अगर मार्केट 700 के नीचे आ जाती है तो एक दफ़ा निकल जाइएगा, क्योंकि आपको दोबारा चीज़ें खरीदने का मौका मिल जाएगा 400-500 के रेटों पे। तो ये व्यू है ट्रेडिंग का। अब बात करते हैं कुछ और डेटा पॉइंट्स की, और फाइनली, फाइनली मंडे के लिए व्यू निकालते हैं, लेवल्स निकालते हैं। दोस्तों देखिए, एक दो चीज़ें देखनी ज़रूरी है। First is the world markets. See Dow Jones 20 E M A को रिस्पेक्ट कर रहा है, उस पर आता है, बाउंस करता है, उसके नीचे एक दिन जाता है फिर उछल जाता है, एंड अभी भी उसके ऊपर बंद होने में कामयाब हुआ है। बट दिस इज, ये देखो कितने अच्छा ट्रेंड बता रही थी, then this started flattening और now this is flattened. Flattening के बाद ये डाउन ट्रेंड में भी आ जाती है। So Dow Jones can correct, world markets can correct. Inflation का फियर दिक्कत कर रहा है, वापस से डॉलर इंडेक्स का प्राइस थोड़ा थोड़ा बढ़ना चालू हो गया है। Global factors are not so supportive. और ये देख सकते हो आप एफ आई आईज की बाइंग 18 करोड़ की, ठीक है, ये बाइंग अच्छी कर रहे हैं पिछले कुछ दिनों से, बट कल के दिन नहीं थी। इनको भी ये चीज़ें दिख रही है। अभी कोई फेड का कोई अनाउंसमेंट आ जाता है, कोई और पैकेज आ जाता है, कोई अच्छी न्यूज़ आ जाती है, तो बुल मार्केट है, उसको बहाना चाहिए, वो उड़ जाएगी। मगर अदरवाइज थोड़ा सा यहाँ पे सब चीज़ें एक तरफ इशारा कर रही है कि एक करेक्शन, एक डिप आ सकता है हमारी मार्केट्स के अंदर। अब उसके बारे में बात करते हैं इंट्राडे के चार्ट पे चल के, nifty के और bank nifty के। देखिए ये nifty का स्पॉट का चार्ट है, 15 मिनट का चार्ट है, because for intraday we use 15 minutes. See this is Bollinger band is narrowing, बहुत नैरो हो गया है, और आफ्टर नैरो बोलिंजर जनरली हमें दिखाई देता है एक्सपेंशन। अब ये किसी भी तरफ आ सकता है। If market open gap up तो एक्सपेंशन ऊपर के साइड पे होगा, जिसके बाद मार्केट एक 100-200 पॉइंट रैली दिखा सकती है। अगर ये नीचे के साइड पे खुला तो देन प्रेशर कैन लूम।
तो आपको क्या करना है, nifty के लिए आपको 800 जिस पे मार्केट है उस लेवल को बेंच मार्क रखना है। इफ बिकॉज हमने देखा ऑप्शन चेन में भी 800 पे फाइट है, 20 पॉइंट्स उसके ऊपर 20 पॉइंट्स उसके नीचे आपको अपना, अ, बफर रखना है। तो 780 and 820 becomes your range. Okay, जिसको लाइव मार्केट में डेटा रीडिंग आता है उसके लिए तो ऑप्शन चेन भगवान है, उसको सब बता देगा, बट जिसको नहीं आता this is your, this should be your strategy. Below 780, okay, below 780 नीचे के लेवल्स खुलते चले जाएंगे। यू कैन फाइंड आउट, ये एक सपोर्ट है, फिर ये एक सपोर्ट है, और इसके नीचे तो मैंने आपको बोल ही दिया कि भाई, अ, 680 के नीचे we could see a correction, major correction. तो आपको इस तरह से देखना है। ऊपर खुला है, आसमान है, बट 900 का लेवल एक रेजिस्टेंस है, उसे 10 पॉइंट 20 पॉइंट नीचे रख लो, 880 900 इस टाइप का एरिया आपका first target, and then 16,000 is the psychological and strong resistance and option chain. तो ऊपर के लेवल्स इस तरह, तो आपको 780 820 इस रेंज में इग्नोर करना है बाजार को और इस तरह से काम करना है। अच्छा, फॉरवर्ड थिंकर, जो मार्केट ऊपर चली जाए तो जो वीक चल रहा है वो नहीं, बट मंथ एंड की कॉल बेच सकते हो। मार्केट नीचे मिल जाए तो मंथ एंड की पुट बेच सकते हो। That is another way, uh, going forward. बात करते हैं bank nifty की। सी bank nifty 20 डेमा पे सपोर्ट ले रहा है और वो है ये 34,650। ये हमारी डाउन साइड है। इसके नीचे जाने का मतलब मैंने आपको सीधा सीधा बताया, हम 600-700 पॉइंट और उसके बाद 1000 पॉइंट और गिर सकते हैं आराम से। तो इसके नीचे तो बिल्कुल भी खरीदने का सोचना नहीं है, जोर से शॉर्ट करना है bank nifty को। मगर अगर हम इसको सपोर्ट लेते हैं, जो कि ले लेना चाहिए आई थिंक, अगर हम ले लेते हैं या यहीं पे टाइम बिताते हैं तो look to buy banking stocks जब तक कि रिवर्सल कंफर्म नहीं होता, and maybe above this level, above this level जो कि thirty, uh, thirty five thousand five hundred, thirty five thousand five hundred के ऊपर, पैंतीस पाँच सौ के ऊपर हम ऑप्शन चेन देख लेते हैं एक दफ़ा। आप खुल के खरीदिए, target 136, target 238, जो कि आपको देखते हुए दिखेंगे लेवल्स, क्योंकि शॉर्ट कवरिंग भी आएगी और मार्केट भी अपना व्यू कंफर्म करेगी। तो ये सब छोटे-छोटे पॉइंट्स हैं, इन सबको माइंड में रखिए, सेफ्टी से ट्रेडिंग कीजिए, हेजिंग करके चलिए इन लेवल्स पे। ऑब्वियसली हम ऑप्शन चेन देखें तो 35,000 पे फाइट है, बहुत अच्छी फाइट है, पुट राइटर भी कोई कम नहीं है, इनफैक्ट ज़्यादा ही है कॉल से। और रेजिस्टेंस की बात करें तो जगह जगह पे है। स्ट्रॉन्गेस्ट रेजिस्टेंस जो मैंने आपको बोला 35,500, उसके बाद वो निकल गया तो फिर ऊपर खुला आसमान है। और नीचे की अगर हम बात करें तो नीचे एज सच कोई सपोर्ट नहीं है। ओके, 20 डेमा के बाद एज सच कोई सपोर्ट नहीं है और मार्केट bank nifty को नीचे लाया जा सकता है, जो मार्केट में भी प्रेशर का कारण बन सकता है। तो कॉशियस रहिएगा। IT sector looks the best, okay, otherwise best strategy would be this is bull market, rally too much, let it correct, buy on dip again and again enjoy the gains. Short करो या ना करो, okay. So all the best for the next week. हम कल मिलेंगे फिर से लाइव स्ट्रीमिंग में। Do watch, do subscribe the channel if you are new, and video को अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। Thank you.